जय श्री कृष्णा। प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दर्शकों, आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है और महत्वपूर्ण इसलिए है कि इसके अंदर, यानी इस वीडियो के अंदर मैं वो भविष्यवाणी करने जा रहा हूँ जो ना तो आज से पहले किसी ने की है और ना आज के बाद कोई इस पर कोई भविष्यवाणी कर पाएगा, क्योंकि ये बात ही ऐसी है जिसको कहने के लिए बहुत बड़ी कैलकुलेशन और बहुत हिम्मत चाहिए। ये कॉपी पेस्ट का मैटर नहीं है, ये तथ्यों के आधार पर कही जाने वाली बात है और जिसका आकलन मैं आपको आज इसके वीडियो में दे रहा हूँ। और इससे मैंने सृष्टि के आरंभ से लेकर आज तक ये सूत्र कहां-कहां लागू हुआ, हुआ कि नहीं हुआ, प्रमाणिकता क्या थी, इन सबको ध्यान में रखा है और हर जगह ये सूत्र सटीक तरीके से काम करता रहा है। या यूँ कह सकता हूँ कि ब्रह्मांड का वो रहस्य है आने वाले समय के अंदर एक विश्व की ऐसी तस्वीर पेश करता है जो इस युग के अंत और अगले युग की शुरुआत की एक साफ पिक्चर हमारे सामने रखता है। दर्शकों, आने वाला समय जो युग परिवर्तन का है, उसमें सबसे ज्यादा विनाश जिस चीज का होगा वो होगा हमारी विकास यात्रा का। यानी बुद्धि के बल पर जितना भी बड़ा हमने साम्राज्य इस संसार में खड़ा किया है, उन सब का अंत इस युग परिवर्तन के अंतिम बेला में अवश्य होगा, होगा ही होगा, हजार परसेंट होगा। अब मैं आपको एक बात बताता हूं। सृष्टि के आरंभ में सतयुग के समय पर, उस समय इस ब्रह्मांड का एक तत्व काम करता था जिसे कहते थे आत्म तत्व। यानी सभी लोग पवित्र आत्माएँ हुआ करती थी। लेकिन जब सतयुग का समय समाप्त होने के निकट आया, त्रेता का समय आरंभ होने वाला था, उस समय पर आपने एक शास्त्रों में कहानी सुनी होगी, हमारे शास्त्रों में वर्णित है हिरण्यकश्यप और प्रहलाद की। यानी हिरण्यकश्यप उस सतयुग के अंत का वो चरित्र था जिसने आत्म तत्व को मानने से ही इनकार कर दिया था और उसने अपने स्वयं की सत्ता को इस संसार में स्टैब्लिश करने की कोशिश की। और वो समय ऐसा था जब भगवान को प्रहलाद की रक्षा करने के लिए और अपने उस सत्य को सदैव के लिए स्थापित रखने के लिए नरसिंह अवतार लेना पड़ा। ये सतयुग का अंतिम चरण था।
उसके बाद त्रेता का चरण आया, यानी त्रेता युग आया। त्रेता युग के अंदर भी जब त्रेता युग का अंतिम काल था, तब भगवान राम इस धरा पर मौजूद थे। और भगवान राम के समय पर उस त्रेता युग के अंदर एक और एलिमेंट इस ब्रह्मांड में काम कर रहा था, उस पूरे युग के अंदर काम कर रहा था, वो था चंद्र तत्व, यानी मन की शक्तियों का प्रबल होना। और इसीलिए त्रेता युग के अंदर मन की गति को नियंत्रण में रखा जाता था और इसीलिए भगवान राम को मर्यादा पुरुषोत्तम कहा गया, क्योंकि उन्होंने कोई भी मर्यादा का उल्लंघन नहीं किया। ये त्रेता युग की पहचान थी, खासियत थी। लेकिन भगवान राम के समय पर भी, यानी उस त्रेता युग के अंतिम समय पर भी एक विकृति संसार में आई। लोगों के मन विकृत होने लगे। रावण ने सीता पर गलत नजर डाली, शूर्पणखा ने राम पर गलत नजर डाली, बाली ने अपनी ही भाभी पर गलत नजर डाली, और ये उस युग का अंतिम चरण था। और इस युग के अंत में भी उन सभी का अंत हुआ जिनका मन विकृत हो चुका था। उसके बाद बात करते हैं द्वापर युग की। द्वापर युग के अंदर जो एलिमेंट इस ब्रह्मांड में काम कर रहा था वो मंगल का एलिमेंट था, यानी कि शारीरिक बल, सामर्थ्य, ये एलिमेंट उस समय काम कर रहा था। तो उस युग के अंदर सभी योद्धा अपने बाहुबल पर ही शासन कर रहे थे। और उसका जो अंतिम समय था, यानी कि द्वापर का जो अंतिम समय था, द्वापर युग का, जब भगवान श्री कृष्ण इस धरा पर आए, तब उस समय पर बाहुबलियों की पूरी फौज इस संसार में मौजूद थी। कर्ण को देख लीजिए, भीष्म पितामह को देख लीजिए, द्रोणाचार्य को देख लीजिए, कृपाचार्य को देख लीजिए, हर योद्धा अपने आप में एक अलग ही तरह का सामर्थ्य रखता था। ऐसा सामर्थ्य आपको त्रेता युग में नहीं मिलेगा, सतयुग में नहीं मिलेगा, लेकिन द्वापर के अंदर वो सामर्थ्य मौजूद था। और इस बाहुबल का इतना विकृत रूप उस समय पर आया था कि लोगों को इस बाहुबल के आधार पर जो यातनाएँ मिल रही थी, जो परेशानियाँ मिल रही थी, हठधर्मिता जो हो रही थी, जिसके कारण से उस समाज को इतना ज्यादा नुकसान पहुंचाया गया कि भरे दरबार के अंदर द्रौपदी का चीरहरण भी होता है और वो भी बाहुबल के आधार पर होता है। और उस युग के अंत में भी जितने भी बाहुबली थे सभी का अंत हो गया, कोई भी बाहुबली शेष रहा ही नहीं जिसने अपने बाहुबल का गलत प्रयोग किया।
अब उसके बाद आता है कलयुग। तो अब कलयुग में क्या होगा? कलयुग के अंदर, इस ब्रह्मांड के अंदर जो एलिमेंट काम कर रहा है वो बुद्ध का एलिमेंट काम कर रहा है और इस पूरे कलयुग के अंदर बुद्ध का एलिमेंट इस इंसान को यानी हम लोगों को बुद्धि का वो सामर्थ्य देगा जिसके बल पर हम बहुत कुछ कर पाएँगे। और इसीलिए कलयुग के अंदर हमने अपने बुद्धि बल के आधार पर इतना कुछ समझ लिया है, इतना कुछ कर लिया है कि आज हम मोबाइल टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर, यहाँ तक कि मंगल ग्रह पर यान पहुंचाना, चंद्रमा पर हमने अपना कदम रख दिया है। अब हम सूर्य की तरफ बढ़ रहे हैं और अंतरिक्ष में यानी और ग्रहों पर हम अब बस्ती बसाने की बात कर रहे हैं। ये हमारा बुद्धि कौशल है, क्योंकि इस समय पर इस ब्रह्मांड के अंदर बुद्ध का एलिमेंट काम कर रहा है। और जब बुद्ध का एलिमेंट इस जगह पर काम कर रहा है तो बुद्धि के बल पर हमने जितना भी सामर्थ्य इकट्ठा किया है, अब उस बाहुबल का गलत प्रयोग हो रहा है। यानी कि बाहुबल से मतलब मेरा यहां बुद्धि का बल है, उस बुद्धि के बल का गलत प्रयोग हो रहा है। आज बुद्धि के द्वारा व्यक्ति ऐसे ऐसे वेपन्स बना रहा है जिसके द्वारा वो इस संसार को खतरे में डाल रहा है। कोविड जैसी महामारी फैला रहा है अपनी बुद्धि के बल पर, प्रकृति को पूरी तरह से चैलेंज कर रहा है। और इस समय पर भी जैसे हर युग के अंदर अवतार प्रकट हुए हैं, इस कलयुग के अंदर भी अवतार अवश्य प्रकट होंगे और उसके पश्चात इस संसार से बुद्धि के बल का भी पूर्ण नाश अवश्य होगा। यानी जिन लोगों ने बुद्धि के बल पर साम्राज्य खड़ा किया है, बुद्धि की ताकत के बल पर इस संसार को प्रगति दी है अपने निहित स्वार्थ के लिए और पूरे संसार को उसमें कंट्रोल करने की वो कोशिश कर रहे हैं, उन सब का अंत इस कलयुग के अंतिम कालखंड में जरूर होगा। और ये कलयुग का अंतिम कालखंड ही चल रहा है। और इसके पश्चात जो एलिमेंट इस ब्रह्मांड में काम करेगा वो गुरु का एलिमेंट होगा, यानी बृहस्पति अर्थात ज्ञान अर्थात धर्म। और इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आने वाला समय धर्म युग का है। बुद्धि के बल पर की जाने वाली तरक्की यहां पर शून्य होगी। बुद्धि के बल का जिन्होंने समाज के लिए उपयोग किया है वो जीवित रहेंगे, शेष रहेंगे और वही अगले युग में प्रवेश करेंगे। और अगले युग के अंदर जो एलिमेंट इस पूरे ब्रह्मांड में काम करेगा वो ज्ञान तत्व होगा, वो धर्म का तत्व होगा। इसीलिए मैं आपसे कहता हूं कि आने वाला समय सनातन संस्कृति का है, सनातन धर्म का है और आने वाला युग धर्म युग है। दर्शकों, इसके संदर्भ में मैं और डिटेल में बात कह सकता हूं, लगभग पांच छह घंटे की वर्कशॉप आपके सामने ले सकता हूं इस सब्जेक्ट को लेकर के, जहां एक एक बात मैं आपके सामने प्रमाण के साथ रखूंगा। कहीं कोई संशय नहीं है कि ये चीज नहीं होगी।
कैसे इस ब्रह्मांड के अंदर कौन सा तत्व काम करता है, हम इस संसार के अंदर इस समय पर किस कालखंड में खड़े हैं, आने वाला समय कैसा रहेगा, मैं आपको आने वाले दस हजार वर्षों का भी आकलन दे सकता हूं। इसीलिए दर्शकों, ये जो ज्योतिष के ज्ञान के संदर्भ में लोग भ्रम करते हैं, संशय पैदा करते हैं, उन्हें ये अभी समझना पड़ेगा कि ज्योतिष का ज्ञान इतना महान ज्ञान है कि जिसके द्वारा भविष्य के गर्भ में बहुत आगे तक देखा जा सकता है और इसीलिए इसे वेदों की आंख कहा गया है। और जो हमारी 18 तारीख को वर्कशॉप हो रही है उत्तराखंड के अंदर, उस वर्कशॉप के अंदर, चूंकि हमने उस वर्कशॉप का नाम ही रखा है सनातन धर्म संस्कृति की स्थापना के लिए वो वर्कशॉप हो रही है, और उस वर्कशॉप में इस धर्म युग की स्थापना के संदर्भ में क्या सूत्र हमारे वेदों में है, क्या प्रमाण हमारे पास मौजूद है, उसके संदर्भ में पूरा व्याख्यान दूंगा। इसीलिए दर्शकों, जो बात मैंने आज अपने इस वीडियो में कही है, अपने गहन रिसर्च के बाद कही है, और ईश्वर ने ये काम मुझे सौंपा है इस धर्म युग की स्थापना के अंदर पुराने मूल्यों को इस संसार के अंदर स्टैब्लिश करने की जो जिम्मेदारी मुझे ऊपर वाले ने दी है, आज मुझे उनका दिया वो कार्य समझ भी आ रहा है कि क्यों ऊपर वाले ने मुझे समय समय पर वो इंडिकेशन दिए, मुझे उस काम को करने के प्रेरित किया कि आने वाले समय के अंदर वो ऊपर वाला मुझसे क्या करवाना चाहता है। इसलिए धर्म युग के अंदर इस संसार का हर वो जीवात्मा, इस संसार की हर वो जीवात्मा जो पवित्र है, उस धर्म युग में प्रवेश करे, उनको साथ ले चलने का काम ही मुझे ऊपर वाले ने दिया है और इस कार्य को मैं बहुत ईमानदारी से पूरा करूंगा। उम्मीद करता हूं दर्शकों, मेरा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में आपसे फिर भेंट होगी, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।